अहां जी काईज कैसे आप लोग अयोपस भी बड़े होंगे अपने लाइफ में इन्जवाइक करें होंगे यह गाईज एक्सरे कोर्स की सिद्जिली जिसका पार्ट नंबर है 71 एक्सरे आर्टिफेक्ट तो गाईज इस वीडियो के अंदर आप जालेंगे एक्सरे आर्टिफ अग्सरे करेंगे तो चलिए आप बहुत सारे आर्टिफेक्ट वह आप आगे स्टडी करेंगे तो यहां करन से अपनी देखने को मिलेगा गाइस की तो X-ray image के आर्टिफेक्ट बन रहे हैं वो क्या है वो एक external shadow है additional information है एक X-ray image में जो की अपने को diagnosis में भी helping करती और X-ray image quality को भी degrade करती है आर्टिफेक्ट होगा जो पर देखने को मिलेगा और ये कह रहा है ये तो आर्टिफेक्ट होंगे ना ये पेशन के अंदर के नहीं होगे ये आर्टिफेक्ट आउटसाइड पेशन होगे जो भी पेशन की बोडी है उसके बाहर के होगे में भी हो सकता है X-ray tube का error हो सकता है X-ray cassette का error हो सकता है में भी कुछ fault वगरा हो कुछ भी हो सकता है जैसे CT के अंदर ring artifact होगा आर्टिफेक्ट होगे नोर्मली motion artifact अपने को देखने को मिलेगा बच्चे होगे जैसे sensitive cases वगरा में अपने को जदा देखने को मिलता है जो भी कोई hardware failure है उसका result हो सकते है या फिर कोई software का issue हो सकता है या फिर image processing का means X-ray cassette का या फिर इस time आपा उसको calibrate करते है उस time processing करते है film IP का कुछ चीज़ हो सकते है तो यह issue किसी भी चीज़ का हो सकते है जो means patient के body से बाहर है उस एड़ होरा है external अगर external add हो रहे तो X-ray image उसको क्या करेंगा? corrupt कर देगा then guys यह देखिए X-ray image artifact यह देखिए maybe patient का इसके अंदर गले के अंदर कुछ था यह तो यह देखिए artifact हो यह इस गले के अंदर कुछ था तो अपने को इस टाप से देखने को मेरेगा बात कीता है यह भी the most common cause of X-ray image X-ray image का artifact का reason हो सकता है improper X-ray image handling यह देखिए कि इस टाइम कैसे अपा expose कर रहे हैं उस टाइम में उससे का कुछ issue हो सकता है या फिर जो भी technician है उसने जादा ध्यान नहीं दिया यह कह रहा है कि improper handling की बात हो रही है यहां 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 इस टेकिनिशन का अगर रिडियोग्राफिए कुछ गलती के रहान आठीक्ट आ सकता है then processing system processing system में अपना software का system हो सकता है जो भी processing हो रही है जिस टाइम उस printer के अंदर डालेंगे अपनी डालेंगे अगर मोस्ट को बनाकर आठीक्ट की बात की जाई तो अपने को motion artifact देखने को मिलेगा यह क्या काई motion artifact देखने को मिलेगा यह फिर detector errors का देखने को मिलेगा मिल डिटक्टर के दर कुछ उस IP जो अपनी एक्सरी में उसके अंदर कुछ इश्यो होगा में भी वह कवर नहीं हो रही है उसके सफाई बगर रहनी होई है तो कई नहीं फिर एक अपने को सब्सक्राइब कर देख तो ना मैं देखी जहां मैं एक्सरी में प्रैक्टरिस की जहां जोब गी तो वहां क्या था ना अवर बगर 4 कैसिट थी लिए 1 कैसिट इसी थी कि उसमें ना कुछझ बीच टॉट के सम 않고 जो बूसटumin होौन ना है थो बगर कश का तो उसका लगा थत वी तो इसके रभी में पता लगा तो उसको कवरीमा थीज़ी तो बशushyण सी tap फिर इमेजय हो तो इमेज्ड प्रोशेसिंग एर एर प्रोशेसिंग एज इमेले स्वाड़्यार्यार्थ वह सिस्या edge इमेज्ड प्रोंग के बाद जो कहसीठ को आप प्रोशेसर ने को सulator when ke 책 के ऐना में डालता तो तो आज की वीडियो में इतना गई दोखे थैंक्यू फरें सेवे नई शेक मिलते हैंगा इस नहीं वीडियो में नई टोपिक के साथ